अत्वा सरस्वतेम देवेम शुद्धाम कुण्याम करोम्यहं पाणिनिय प्रवेशाय लगो सिध्धान्तको मुदेम अथा कारक प्रकरणे संप्रती तृतिया कारकम पश्यामह तत्र कर्त्र सम्या विधायकम सूत्रम उच्चते स्वतंत्रह कर्ता इति स्वतंत्रह कर्ता इति पदच्छे दहा दिपदम इदम सूत्रम स्वतंत्रह इति प्रथमा विभक्त एक बचनम कर्ता इति प्रथमा विभक्त एक बचनम स्वम् तंत्रम यस्या सहस्वतंत्रह शेशो बहुरीही इतिसूत्रेन बहुरीही समासह अत्राश्रियते कारके इतिसूत्रम अधिक्रियते अनुवर्तते एवंचा स्वतंत्रह कर्ता इत्यस्या अर्थाह क्रियायाम स्वातंत्रेन विवक्षिताह अर्थाह कर्ता स्यात इति धातु भवती धातु व्यापारह भवती व्यापारह नाम क्रिया तत्र क्रियायाम स्वातंत्रेण यहा विवक्षते अतवा स्वातंत्रेण यस्य विवक्षा भवती तस्य कर्त्र इति सम्झा भवती उदाहरे नार्थम काष्ठानी पचंती इति वर्तते अत्रा पचंति पाकरूपक्रियायां काष्ठानां स्वातंत्रेण विवक्षावर्तते अतहा काष्ठानां कर्त्रसम्यां एवं देवदत्त पचति पाकरूपक्रियायां स्वातंत्रेण देवदत्तस्य विवक्षास्ति अतहा देवदत्तह कर्ता स्थाली पचती पाकरूपक्रियायां स्थाल्याह स्वातंत्रेण विवक्षा वर्तते अता हा स्थाल्याह कर्त्रसम्या भवती विवक्षा अता कारकाने भवन्ती इती वुच्चते कारक चक्र प्रयोक्तु हु विवक्षा यथा भवती तथा सहततत कारकं प्रयुंते देवदत्तह काश्ठैही स्थाल्यां पचती इती वर्तते अस्मिन वाक्ये देवदत्तह कर्ता काश्ठानां करणत्वेन विवक्षा स्थाल्याह अधिकरणत्वेन विवक्षा कर्ता यदी पाकरूपक्रियायां स्थाल्याह स्वातंत्रेण विवक्षा क्रियते तदानिम स्थाली पचती इति यदी काष्ठानां स्वातंत्रेण विवक्षा क्रियते तदानिम काष्ठानी पचती इति अस्तो अग्रे करणसम्ज्ञा विधायकं सूत्रमाह साधकतमं करणं इति साधकतमं करणं इती द्विपदम सोत्रं साधकतमं सा इती लेखनिय मत्रा साधकतमं इती प्रथामाविभक्ति एकवचनं करणं इत्यपी प्रथामाविभक्ति एकवचनं साधक तमं, क्रिया सिध्धौ प्रकृष्टोप कारकं साधक तमं यते वुच्चते। कारके ती अधिक्रियते, क्रियायाह सिद्धव, क्रियायाह निश्पत्तव, अतीव साधकम यद्वर्तते, अतीव निकटम यद्वर्तते, तस्य करण सम्झा, अनेन सूत्रेन विधियते, अतीशयेन साधकम साधकतमम यद्विग्रहा, कारके ती सूत्रम अधिक्रियते, क्रिया सिद्धव, प्रकृष्टो पकारकम कारकम करण सम्झा स्यात, अती सूत्रार्था, क्रियायाह सिद्धव, क्रियायाह निश्पत्तव, प्रकृष्टो पकारकम करण सम्झा स्यात, अती, करत्र सम्झायां प्रयोजनम किम इती जिज्ञासायां उच्चते करत्र सम्झायां करत्र सम्झायां चा तृतियावी भक्ति विदायकं सूत्रम तृतियावी भक्ति हे भवती करत्र सम्झास्ति चेत करत्र सम्झास्ति चेत तत्रा तृतियावी भक्ति हे प्रयोक्तव्या विभक्ते द्विवचनम, तरतिया इती प्रथामा विभक्ते एक वचनम विधियमानम, अने शूत्रेन तरतिया विभक्ते ही विधियते, अन भी हिते इती सूत्रम अत्रा अधिक्रियते, एवंचा कर्तर करेने यो स्तरतिया इती सूत्रस्य अर्था, अन भी हिते कर्तरी करेन इति चार्थे दुन्द्वा इति सूत्रेन अत्र समासा हभवती अना भीहिते इति अधिक्रियते एवंचा कर्तर करेनेयों स्तर्तिया इति सूत्रस्य अर्थाह अना भीहिते कर्तरी करेनेचा त्रतियास्यात इति अत्र पश्यतो रामेन बाणेन हतो वाली इति वर्तते अत्र हताह इत्यत्रा हन इति धातो होक्ता प्रत्तेह वर्तते कर्मनी हताह कर्म उक्तम कर्तान उक्ताह अताह अनुक्ते कर्तरित्रतिया स्वातंत्रह कर्ता अत्रा वाली वाली नहा हनने हनना रूपक्रियायां स्वातंत्रेन विवक्षिताह अर्थाह वर्तते रामह अथा Rामस्य कर्त्र सम्झा, कर्त्र गरणयों स्तरतिया अठ्यने नत्रतिया, रामे न हता हा वाली। इते, अपिच्चा, केना वाली हता हा, बानेना हता हा, वालीना हा नने प्रक्रष्टोप कारकं नाम अत्यंता निगटा वर्ते साधनं बाना हा वर्तते। अतहा बान रूप साधनेन सहा वालिनम घातितवान अतहा बान इत्यस्या साधकतमम करणम इत्यनेन करण समझ्ञायां कर्तर करणयोस तरतिया इत्यनेन करणस्या बान इत्यस्या तरतियायां बानेन हतो वाली इती सिध्यती रामेन बानेन हतो वाली इती तरतिया विभक्ति ही अता चतुर्थी विभक्ति ही चतुर्थी विभक्ति ही संप्रदान विभक्ति ही तरही संप्रदान संप्रदान विधायकं सूत्रम किम्भवित मरहती इती चेत उच्चते संप्रदान संप्रदान विधायकं सूत्रम कर्मन यम अभिप्रेति संप्रदानम कर्मन यम अभिप् इती पदच्छे दहा, सप्त पदात्मकं इदम सूत्रम, कर्मना इती कर्मन इती शब्दस्या तरतियावि भक्ति एक बचनम, यम इती यतिती शब्दस्या पुलिंगे दृतियावि भक्ति एक बचनम, अभी प्रा इती चा अव्ययम, एती इती इंगतो इती धातो हो, प्रतम पुरुषा एक बचनम एती इतहा यंती इती सहा इती तत्तिती शब्दस्या प्रथामा विभक्त एक बचनम संप्रदानम इती प्रथामा विभक्त एक बचनम विधीयमानम अनेन सूत्रेन संप्रदान संप्रदान सम्ज्ञा विधीयते संप्रदानम इत्यत्रा सम्यक प्रद अभिप्रेति यम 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 अभिप्रेति सहा संप्रदान सम्यको भवती अस्तु संप्रदान सम्यायां प्रयोजनम किम इती चेत तदाहा संप्रदान सम्यायां चतुर्थी विभक्ति हे प्रयोजनम तरही चतुर्थी विभक्ति विधायकं सूत्रम चतुर्थी संप्रदाने चतुर्थी संप्रदाने इति पदच्छे दहा द्विपदम सोत्रम चतुर्थी इति प्रथमा विभक्ते एक बचनम संप्रदाने इति सप्तमे विभक्ते एक बचनम सम्यक प्रदियते अस्मे इति संप्रदानम अत्रापी अनभी हिते इति अधिक्रियते तत्रतु कारके इती अधिक्रतम आसीत कर्मनायम भिप्र इती ससंप्रदाने इती सूत्रे कारके इती अधिक्रतम चतुर्थी संप्रदाने इती सूत्रे अनभी हिते इती अधिक्रियते एवंचा संप्रदाने चतुर्थी स्यात इती सूत्रा अर्था उदाहरणं विप्राय गाम्द दाती इती एक हा कष्चित चैत्रह वर्तते सह चैत्रह विप्राय गाम्द दातुम इच्छती तत्रा गो इती कर्म वर्तते गाम इती दुधियास्ति कलू कर्तुर इपसित तमम कर्म इती सूत्रेन तस्य कर्म समझ्ञास्ती अतहा दानस्य कर्म विप्राय गाम ददाती नमस्वस्तिस्वाह सुधालं मुषड्योगाच च इती चतुर्थी विभक्ति विधायकं सूत्रांतरं। कारक विभक्ति ही ना एशा उपपद विभक्ति ही। नमस्वस्तिस्वाह सुधालं मुषड्योगाच च इती पदच्छेदह द्विपदम सूत्रं। नमस्वस्ति स्वाह सुधालम मुषड्योगात इती शब्दस्या पंचमे विभक्ति एकवचनम अत्रविक्रहा नमस्चा स्वस्तिचा स्वाहाचा स्वधाचा अलम्चा वशच्चा नमस्वस्ति स्वाह सुधालम मुषड़ाह नमस्वस्ति स्वाह सुधालम वशडाम योगह नमस्वस्ति स्वाह सुधालम मुशड्योगह तसमात नमस्वस्ति स्वाह सुधालम मुशड्योगात इती चतुर्थी संप्रदाने इती सूत्रात पूरसूत्रात संप्रदाने इती अनुवर्थते एवन्चा नमस्वस्ति इती सूत्रस्य अर्थाह एभी ही योगे चतुरुथी स्यात इती नमस शब्द योगे, स्वस्ति शब्द योगे, स्वाहा शब्द योगे, स्वधा शब्द योगे, अलम शब्द योगे, वशत शब्द योगे, चतुरुथी विभक्तिहि भवती. अत्रा इमाने सर्वाण्य पी अव्यय पदाने संती इगे इक मुदारणं पश्चा महा हाराये नमाहा पशत्व महा इत मतलते अत हा रिशब्दात चतुर्थ Video Benote स्वस्ति इती शब्दाव रथते अत हा प्रजाभ्य स्वस्ती चात्रिभ्य स्वस्ति अध्यापकाय नमहा, अग्नय स्वाह, स्वाह शब्दयोगे अग्नय इती चतुर्थी, इंद्राय स्वाह, वरुनाय स्वाह, यमाय स्वाह, पित्रभ्य स्वधा, मात्रभ्य स्वधा, पितामहेभ्या स्वधा, इती अत्र सूत्रे अलम इती परियाप्ति अर्थ ग्रहनम इती वुक्तम। अत्र सूत्र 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 ग्रहनम इती वुक्तम। अत्र सूत्र ग्रहनम इती वुक्तम। नमस्वस्तिस्वाहा इति सूत्रम्प्रपूर्या उदाहर्यनानी उपपादेयता।